Hey guys, welcome back to my channel. आज हम बनाएंगे बहुत ही टेस्टी kakore ki sabji. ककोरे हमारी सेहत के लिए बहुत ही लाभदायक होते हैं। इस टाइम पे मार्केट में मिल रहे हैं तो आप इसकी सब्जी को बना करके ज़रूर खाएं, ये बहुत ही ज़्यादा हेल्दी होती है। तो चलिए शुरुआत करते हैं रेसिपी की। रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। kakore ki sabji बनाने के लिए हमने यहाँ पर 250 ग्राम ककोरे लिए हैं और दो प्याज लिए हैं। ककोरे को हमने तीन से चार बार पानी से अच्छे से धो लिया है क्योंकि उसके ऊपर जो रुएं जैसे होते हैं उसमें मिट्टी फंसी रहती है, तो इसे अच्छे से वॉश करना बहुत ही ज़रूरी है। अब हम इसे कट करेंगे। तो यहाँ पर मैंने एक चाकू से इसे इस तरह से लंबाई में काटा है। चाहे तो आप इस तरह से लंबा लंबा काट लें। पहले हम ये ऊपर और नीचे से थोड़ा थोड़ा पार्ट कट करके निकाल देंगे और इसके बाद हम इसे लंबे लंबे पीसेज में कट करेंगे। तो एकदम पतला पतला काटना है। जितने पतले पतले आप कट करेंगे ना उतनी ही टेस्टी और अच्छी सी भुजिया बनेगी इसकी। तो यहाँ पर आप चाहें तो इस तरह से लंबाई में काटें या फिर इस तरह से गोल गोल पीसेज में भी काट सकते हैं। तो इसी तरीके से हम सारे ककोरे काट के तैयार कर लेंगे। तो फ़िलहाल मैं आज इन ककोरों को ऐसे लंबे लंबे पीसेज में कट कर रही हूँ। तो यहाँ पर मैंने सारे ककोरे काट के रेडी कर लिए हैं, ये देखिए। अब हम चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस में। एक पैन में हमने लगभग तीन चार चम्मच के जितना सरसों का तेल डाला है। तेल को अच्छे से गर्म करेंगे। जब तेल गर्म हो जाएगा हम इसमें एक चम्मच जीरा डालेंगे और चौथाई छोटी चम्मच हम इसमें हींग डालेंगे। हींग डाइजेशन के लिए भी बहुत अच्छी होती है और सब्जी में इसका फ्लेवर भी बहुत अच्छा लगता है। प्याज को हमने ऐसे लच्छे में कट किया है, प्याज को भी हम इसमें डाल देंगे और हमें प्याज को हल्का सा भूनना है, हल्का गुलाबी होने तक भूनेंगे। साथ ही साथ हम इसमें अदरक, लहसुन, हरी मिर्ची डाल देंगे और इसको भी हल्का सा भूनेंगे। आप देख सकते हैं प्याज को हमें बहुत ही कम भूनना है, बस हल्का सा कच्चापन प्याज लहसुन का चला जाना चाहिए, इतना ही भूनना है क्योंकि बाकी हम इसे ककोरे के साथ फ्राई करेंगे। इसके बाद हमने इसमें ककोरे डाल दिए हैं और इसे हम अच्छे से मिक्स करेंगे। यहाँ पर हमने ककोरे का जो छिलका है वो नहीं निकाला है, आप चाहें तो इसे हल्का हल्का स्क्रैच करके इसका छिलका भी निकाल सकते हैं। तो इसे इस तरह से मिक्स करते हुए मैंने एक मिनट तक भून लिया है। अब हम इसमें स्वाद के अनुसार नमक डालेंगे और अच्छे से मिक्स करेंगे। अब फ्लेम को लो कर देंगे और लो फ्लेम में ही हमें इसे पकाना है।
लगभग पाँच सात मिनट तक हम इसे पकाएंगे। बीच बीच में आपको इसे ऐसे चलाते रहना है, आपको तब तक पकाना है जब तक कि अच्छे से सॉफ्ट नहीं हो जाते हैं। तेल थोड़ा सा इसमें ज़्यादा लगेगा क्योंकि हम यहाँ पर ककोरे की भुजिया जैसी सब्जी बना रहे हैं, तो तेल थोड़ा सा ज़्यादा लगता है। पानी का इस्तेमाल बिल्कुल भी नहीं करना है। बीच बीच में आपको ऐसे ढक्कन लगा के इसे पकाते जाना है और बीच बीच में इसे खोल के चेक भी करना है कि नीचे से जल तो नहीं रहे हैं। अब हम इसमें आधा चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे, एक चम्मच धनिया का पाउडर डालेंगे, एक चम्मच लाल मिर्ची पाउडर है, तीखा आप अपने हिसाब से कर सकते हैं। आधा चम्मच धनिया जीरा पाउडर डाला है हमने, आधा चम्मच भुने हुए जीरे का पाउडर और आधा चम्मच हमने डाला है आमचूर का पाउडर। अच्छे से मिक्स कर देंगे। आप चाहें तो इसमें थोड़ा सा गरम मसाला भी डाल सकते हैं। अब हम ढक्कन लगा करके फिर से इसे दो से तीन मिनट तक धीमी आंच में एकदम ढक के पकाएंगे ताकि जो मसालों का फ्लेवर है वो सब्जी में अच्छे से आ जाए। तो ये लीजिए फ्रेंड्स, हमारी बहुत ही टेस्टी ककोरे की भुजिया बन के तैयार है। बाद में हम इसमें डाल देंगे बारीक कटा हुआ हरा धनिया। इस गर्मा गर्म सब्जी को आप रोटी या पराठे के साथ खाएं या दाल के साथ साइड डिश के रूप में बनाएं। रेसिपी पसंद आए हो तो लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा।